Hello and good evening friends, मैं देवाशीष आप सबका स्वागत करता हूँ आपके यूट्यूब चैनल ट्रेडिंग jackpot पे। और आज हम लोग बात करने वाले हैं कल के लिए, यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ कल है वेडनेसडे, और कल bank nifty को एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी अगर बात करें तो Dow Jones four hundred one seven one seven, okay, so around four hundred point positive चल रहा है। और एस जी एक्स की बात करें तो S G X Nifty around seventy point positive चल रहा है, ठीक है। आज काफ़ी एक्शन देखने को मिला। आज हमने किस पे ट्रेडिंग किया था? आज हमने ट्रेडिंग किया था एक्सिस बैंक पे। तो फ्रेंड्स टेलीग्राम चैनल पे एक्सिस बैंक का बाइंग कॉल ऑलरेडी मिल गया था और हमारे सारे टारगेट्स अचीव हो चुके थे। फ्रेंड टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ओके। और जिन्होंने भी Zerodha पे जो हमारे लिंक में ACCOUNT OPENING किया है उन सबको हम हमारे प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर दे रहे हैं ऑलरेडी, ओके। तो अगर आ, हम किसी को भूल गए हैं ऐड करना तो आप बिल्कुल हमारे WhatsApp नंबर पे हम, हमको पिंग करें ताकि हम आपको हमारे पेड ग्रुप पे ऐड कर दें। तो बात करते हैं फ्रेंड bank nifty की। तो bank Nifty is basically you know bank Nifty अभी जो चल रहा है आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट मिला था, ओके। इंडसइंड बैंक की बात करें आज उसने अपर सर्किट लगाया हुआ था। उसके बाद आज स्टॉक्स में अगर हम लोग बैंकिंग सेक्टर की बात करें तो काफ़ी बढ़िया मूवमेंट था एक्सिस बैंक पे, उसका रिजल्ट अभी आ चुका है ऑलमोस्ट, ओके। इंडसइंड बैंक की बात करते हैं तो वो भी काफ़ी बढ़िया मूवमेंट दिया हुआ था, राइट। तो फ्रेंड्स अभी क्या देखिए, ये हमारा अभी ये जो ट्रायंगल ये इधर है, तो अभी दरअसल क्या होता है फ्रेंड्स कि मार्केट में थोड़ा सा जो है बुलिशनेस यहाँ से आना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो अभी ये इसके ऊपर सस्टेन करना बहुत ही ज़रूरी है डेली बेसिस पे। ट्वेंटी आप, आप अगर इस, आप इसका हाई पकड़ के चलिए फ्रेंड्स, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। यानी कि इसका हाई कितना है twenty one thousand one twenty two, आप पकड़ के चलिए twenty one thousand one hundred का, ठीक है, twenty one thousand one hundred, इसको मैं यहाँ पर नोट भी कर लेता हूँ, twenty one thousand one hundred, ठीक है। Twenty one thousand one hundred का लेवल कटने के बाद फ्रेंड्स हमको क्या करना है पता है, हमको मई के लिए बुलिश होना है और कुछ अच्छे अच्छे स्टॉक्स को लॉन्ग करके चलना है, ठीक है। सो ऑन एवरी डिप हमको बाई करना है फ्रेंड्स, सिंपल सी बात बोलता हूँ, ठीक है। और अगर मार्केट को यहाँ से रिट्रेसमेंट देना है तो मार्केट रिट्रेस देगा इसी लेवल से twenty one thousand one hundred के आसपास, ठीक है। अभी हम लोग ऑलमोस्ट twenty thousand six seventy one हो चुके हैं, ओके। तो ज़्यादा ज़्यादा दूर नहीं है, वही चार सौ, पाँच सौ, छः सौ पॉइंट के अंदर ही हम लोग का रिट्रेसमेंट स्टार्ट हो जाएगा, जो कि मार्केट को फिर से ढकेल के लाएगा nineteen thousand five hundred twenty five तक। तो अब बात करते हैं इंट्राडे के लिए। इंट्राडे के लिए हम लोग का कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो सकता है कल के लिए, तो इसको मैं करता हूँ फिफ्टीन मिनट्स, और फिफ्टीन मिनट्स में हम लोग पकड़ के चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या लेवल हो सकता है क्या नहीं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स शॉर्ट करने के लिए अभी कुछ है नहीं, ओके। शॉर्ट अगर हमको करना है तो हमको इसके नीचे आना पड़ेगा, अगेन इसके नीचे twenty thousand Twenty thousand three ninety twenty thousand three ninety के नीचे इसको हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। हम लोग का जो पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा twenty thousand one eighty seven का, और जो दूसरा टारगेट रहेगा फ्रेंड्स वो रहेगा ट्वेंटी थाउजेंड का, ठीक है। लेकिन ट्वेंटी थाउजेंड एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट की तरह काम करेगा फ्रेंड्स, आप इतना याद रखिए। अब अगर हम लोग बाइंग साइड में बात करें फ्रेंड्स तो थोड़ा सा थर्टी मिनट में चलते हैं। ओके, थर्टी मिनट में हमको जाना पड़ेगा, राइट। सो अगर आपको इसके ऊपर मिलता है, इस इसके ऊपर ट्वेंटी थाउजेंड एट सिक्सटी के ऊपर, ट्वेंटी थाउजेंड एट सिक्सटी के ऊपर इसको हम लोग बाय करेंगे, बिल्कुल इससे और जस्ट हंड्रेड पॉइंट के ऊपर ही हम लोग इसको बाय करेंगे। और जो हम लोग का पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा twenty one thousand sharp. Okay, twenty one thousand हम लोग का टारगेट रहेगा, मैं ये स्पॉट की बात कर रहा हूँ। और जो सेकंड टारगेट रहेगा वो रहेगा ट्वेंटी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से लेके twenty one thousand two ninety seven तक का। So twenty thousand two ninety two ninety seven पकड़ के चलिए, ठीक है फ्रेंड, सिंपल सी बात है। तो जब भी आपका पहला टारगेट अचीव हो आप अपना प्रॉफिट बुक करना ना भूलें, ठीक है। ऑप्शंस को कैरी करने का समय अभी तक नहीं आया है फ्रेंड्स, हमको वेट करना है, मार्केट को देखना है। ये इसका प्रीवियस हाई जो है, ये वाला हाई जो है twenty one thousand one one three, तो आप पकड़ के चलिए twenty one thousand one hundred ten को ब्रेक करने के बाद जो है हम इसको शॉर्ट टर्म में बुलिश व्यू अपना बना सकते हैं। लेकिन तब तक के लिए जब तक ये अपना प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करता, हम बुलिश व्यू बनाना हम लोग के लिए गलती हो सकता है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग क्या करें, अभी बस सिंपल सी बात है, अभी जो रिजल्ट के बेसिस पे जो भी है आप उसमें ट्रेड कीजिए और काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट आप निकाल सकते हो अगर आप स्टॉक्स को अभी के लिए टारगेट करो फ्रेंड्स, ठीक है। जैसे कि अगर आज, अगर मैं आज की बात करूँ तो फ्रेंड्स देखिए आज काफ़ी, अगर मैं अपने पर्सनल पोर्टफोलियो की बात करूँ तो देखिए मैंने ये सब कुछ जो है कुछ ग्रुप्स में डाला हुआ था ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। H D F C, okay friends, H D F C ने इतना शानदार फ्रेंड्स एक ब्रेकआउट इधर दिया है, ओके, ये एक्चुअली डबल ब्रेकआउट दिया है friends, okay, H D F C ने। तो एच डी एफ सी ने मैंने यहाँ पर कुछ अपने क्लाइंट के पोर्टफोलियो पे ये वाला ट्रेड किया हुआ था और मेरे इसमें भी मैंने अपना जो है पोर्टफोलियो पे अभी तक ये एक्टिव है H D F C, okay. और एच डी एफ सी का जो है ना काफ़ी बढ़िया अभी मूवमेंट आना स्टार्ट हो चुका है। और एक अगर मैं स्टॉक्स की बात करूं जो आपके राडार में होना चाहिए फ्रेंड्स, वो है मणप्पुरम, ठीक है। तो मानापुरम में देखिए, मानापुरम में भी एक बहुत ही बढ़िया जो है ब्रेकआउट इधर हुआ था फ्रेंड्स, ओके, ये ब्रेकआउट हो चुका था और आज इसने काफ़ी शानदार मूवमेंट दिया था, okay. And after this breakout at this point जो है मैंने पोजीशन लिया हुआ था। और मेरे को ऐसा भी लगता है कि मानापुरम जो है ये काफ़ी लंबा अभी चलने वाला है, ओके, ये काफ़ी लंबा चलने वाला है फ्रेंड्स। तो अगर आप इस पर ट्रेड करना चाहते हो तो अपना जो पहला टारगेट 135 लगा के आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन देखिए सिंपल सी बात है कि this is for this video is for educational purpose only, ठीक है। जो मेरा ट्रेड बनता है मैं उसी को सबको मैं शेयर करता हूँ। तो इसमें और आज इसमें हमको यूट्यूब बॉट में जो है बाइंग सिग्नल भी मिल चुका है फ्रेंड्स, ओके, डेली चार्ट में, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ा, ये भी थोड़ा मतलब क्या बोलते हैं, भागने की तैयारी में फ्रेंड्स, ठीक है। तो अब देखते हैं कि मार्केट कल बेस्ट अपॉन द रिजल्ट्स क्या क्या एक्शन दिखाता है। तो specific to the action stick to our Telegram channel. Telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। सो तब तक के लिए thank you very much, good bye, जय हिंद।